नमस्कार दोस्तों, English concepts with Ankit sir में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? आज थोड़ा सा इश्यू होने की वजह से जो हमारे पास डेली क्विज है वो आपके सामने लाइव फॉर्म में नहीं आ सकती। आज आपके सामने ऐसे ही वीडियो रिकॉर्डर के द्वारा आपके सामने डिस्कस करेंगे डेली क्विज को। दोस्तों वही फाइव क्वेश्चंस जो एसएससी के अंदर रिवाइज हो चुके हैं और जो प्रीवियस ईयर बेस्ड क्वेश्चन हैं ये सभी हमारे पास, इनको डिस्कस करते हैं। फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो है the cruel lady made her step daughter to do all the household chores, और लास्ट में बोल रहा है दोस्तों नो एरर। ध्यान दीजिएगा इसमें टू नहीं आएगा। क्या कह रहा है इसमें? टू नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? मैं आपको बताता हूँ कि अगर मेक और लेट आता है, क्या आता है? मेक और लेट, या इनकी कोई फॉर्म आती है तो इनके बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, कभी भी इन्फिनेटिव नहीं आता। इनके बाद कभी भी टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं आती। तो जो डॉटर के बाद हमारे पास जो ये टू है, ये जो फॉर्म है हमारे पास, ये क्या हो जाएगी दोस्तों? गलत फॉर्म हो जाएगी। कैसी फॉर्म हो जाएगी ये? गलत फॉर्म। क्लियर है? यहाँ पर इसको क्या कर देंगे? ड्रॉप कर देंगे, ओमिट कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, my sister asked me that how long I would stay there, no error बोल रहा है लास्ट में। दोस्तों क्या कह रहा है कि हमारे पास जो इंट्रोडक्टरी रिमार्क होता है उसमें कभी भी क्वेश्चन वर्ड्स में दैट का प्रयोग नहीं करते, या क्वेश्चन वर्ड से जस्ट पहले कभी भी दैट का प्रयोग नहीं करते। देखो एक नरेशन की फॉर्म भी होती है कि भाई इंटेरोगेटिव अगर आता है तो उसके अंदर कभी भी हम दैट का प्रयोग नहीं करते इंटेरोगेटिव में कंजक्ट करने के लिए, हमेशा किसका, इफ या वेदर का प्रयोग करते हैं। तो जो क्वेश्चन वर्ड है इससे पहले किसको ड्रॉप करेंगे दोस्तों? दैट को ड्रॉप करेंगे। क्लियर है, नो डाउट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the teacher as well as the students have gone on an excursion to Ooty during their summer vacation, और लास्ट है नो एरर। दोस्तों ध्यान देंगे, जब दो सब्जेक्ट एज वेल एज से जोड़ दिए जाएं, बिसाइड्स से जोड़ दिए जाएं, एक्सेप्ट से जोड़ दिए जाएं, विद या विदाउट से जोड़ दिए जाएं, तो हमारे पास जो फर्स्ट वाला सब्जेक्ट होता है उसी के अकॉर्डिंग वर्ब का चूज करते हैं। क्लियर है? तो एज वेल एज से जस्ट पहले हमारे पास क्या है दोस्तों? टीचर, और टीचर के बाद दूसरा हमारे पास एज वेल एज में स्टूडेंट। तो जो हमारे पास वर्ब आएगी वो किसके हिसाब से आएगी दोस्तों? टीचर के हिसाब से आएगी। तो the teacher हमारे पास सिंगुलर, तो हैव की जगह किसका प्रयोग कर देंगे दोस्तों? हैज़ का प्रयोग कर देंगे। क्लियर है, कोई डाउट नहीं है। नेक्स्ट फॉर्मेशन को देखते हैं, क्या कह रहा है कि the US don't want India in the Security Council, और लास्ट में बोल रहा है नो एरर। ध्यान देना दोस्तों, जो कंट्री का जो नाम होता है वो हमेशा कैसी फॉर्म में होता है? सिंगुलर फॉर्म में होता है। कोई भी हमारे पास कंट्री का नाम हो या कोई भी हमारे पास किसी भी प्रकार के संगठन ऑर्गेनाइजेशन का नाम हो, किसी बुक का नाम हो, कोई डिजीज़ का नाम हो, हमेशा कैसी फॉर्म में होते हैं दोस्तों? सिंगुलर। तो the US के हिसाब से जो ये डोंट है इसको किस में बदल देंगे दोस्तों? डजेंट में बदल देंगे। किस में बदल देंगे इसको? डजेंट में। क्लियर है, कोई डाउट नहीं है। नेक्स्ट फॉर्मेशन देखेंगे कि you can eat as much as you like as the न्यूली लंच बार और लास्ट में बोल दिया नो एरर। ध्यान देंगे दोस्तों, कभी भी नाउन प्रोनाउन की विशेषता जो एडजेक्टिव होता है ना कि कभी भी एडवर्ब होता है। क्लियर है? तो नाउन और प्रोनाउन की विशेषता जो बताएगा वो हमेशा क्या होता है, एडजेक्टिव होता है, कभी भी क्या नहीं होता दोस्तों, एडवर्ब नहीं होता। तो यहाँ पर जो ये हमारे पास न्यूली वर्ड है, कौन सा वर्ड है दोस्तों हमारे पास, जो ये न्यूली वर्ड है इसको हम किसके अंदर कर देंगे दोस्तों, इस न्यूली वर्ड को ड्रॉप कर देंगे और यहाँ पर किसका प्रयोग कर देंगे, न्यू का प्रयोग कर देंगे। क्लियर है दोस्तों, कोई डाउट नहीं है दोस्तों। ध्यान देना, अभी आपके सामने जल्दी ही रेगुलर वीडियोस दोबारा से कंटिन्यू करेंगे। थोड़ा सा डिस्टर्बेंस होने की वजह से, थोड़ी तबीयत थोड़ा सा डाउन होने की वजह से आपके सामने क्लियरेंस नहीं आ रहा है अभी वीडियोस का। तो आप सभी से आशा है कि आपको अच्छे से समझ में आ रहा है दोस्तों। जिन लोगों ने चैनल को अभी देखा नहीं है वो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों जो वॉच कर रहे हैं वो Share करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।